बंगे वीरे, मुझे कहानी सुन बेना नीन नहीं आते। मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजाएगी। यह ना कहानी है अंग्रेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुठ हो रहे थे। सिवाए एक शक्स के। क्यूंकि उसको लगता था कि अंग्रेज भुरे नहीं है। उसका नाम था मंगा। जिंदगी की हर दोड में अबबल। परिवार का सबसे लाइक लाड़ला। हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था। पैसे नहीं ले सकते जी। दादी कैती है इससे शफा चली जाती है। क्या तुम नुकरी करोगे। बंदूग मिलेगी जी। तो डंडा बगएड़ा। सच धजबन ठन चले किधर बदली हुई है कैसे आज ये नजर। अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वो और एक दिंग उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई। राजकुमारी कॉट सरगी। अपनी पोती का रिष्टा एक अंग्रेज के नौकर से कर दूँ नहीं आपको गलत सहमी हुई है जी। अंग्रेज बुरे लोग नहीं है। महाराजा के हुकम के मुताबिक आप सब को दौँ खाली करना करेगा। कांदी जी ने कहा है कानून से बढ़ कर कुछ नहीं होता है। कानून से बढ़ा काजा होता है। लाला जी सारा कुसूर मंगे का है। जी टेडिवार ले। बुझ बुरा किया मंगे ने। मैं मंगे ने शटू का दिया उने हमको। तुझे क्या लगता है। तुम लोग की तकलीफ का असास नहीं है। अगर तुझे तकलीफ का हसास अता है। तो अंग्रेजों के तालवे नह चाड़ता तू तो बड़ा मतलब भी निखला मंगे हैं सिर्फ अपने बारे में सोचो तो सच में फिरंगी हो किया है वक्त आगया हीरे जैसे कुछ तैसा दिखाने का प्राजकुमारी नहीं मिलेगी तू नो जड़ दादीना बन। मैंने तुना ने तुना कहानी कहानी आगे तुझे खुद नहीं आती है और मुझे सुना रहा है